Hi friends welcome to my channel, आज हम बनाएंगे bread से बने ऐसे ऐसे जोलड काट लिया है कि इसको फ्राइ करेंगे उसके बाद हमाद के चौकलेट गनास ले लिया थे चौकलेट शिरप ले लिया है या फिर कॉंडेंस मिल्क भी आप ले सकते हैं अभी हम बिट को फ्राय कर देते हैं कि देखे तेल गरम हो गया है वह म्नि वैसे एक्ड़ं और कराइब हैं और और ब्राउन कोलराने अधर पकाइएंगे हूं अऑ न गॅडा पकाइब कोशे तो पकाइएं दी में आज पी पकाएंगे, असे दीरी सा आजिस्ता से पो लट लेंगे, कीन का बनी पोक पोगा,fa बनी करोद देखे, मालपवा कितने अच्छा बनी मालपवा को अच्छा बने गएे, कि अब गुरा कलारत बन चेंज हो गया है यह निकाल लेते हैं इसको अब इसमें अभी हम इसमें सभी में चोकलेट गनास ऐसे सभी पर लगा देंगे सभी के उपर स्प्रेट कर देते हैं लगा के इच्छे से अभी इसमें थोड़ा साहल का सा शुबर सिरफ लगा लेंगे चीनी पानी का जो भोल होता है तो हलका रखाएंगे जादा नहीं इसके उपर इसे चोकलेट गनास लगा देते हैं इसको लगाने से बहुत इच्छा रे इसे सबको औरेंज कर लिया है तीनों को अभी हम इसमें हरवडी डाल देते हैं अपने ऐसे इस तरीके से डालेंगे कितना अच्छा लगा रही है ऐसे हम सभी के उपर डाल देंगे यह हो गया हमारा रेडी अब इसके उपर हम चोकलेट सिर्प डाल देते हैं तोड़ा तोड़ा देखिया भी है इसके उपर हम चोकलेट सिर्प डाल देते हैं तोड़ा देखिया भी है इसके उपर हम किस तरीके से हैं डाल देंगे ये देखे कितना अच्छा ये रबड़ी बन के त्यार हो गया है रबड़ी के साथ ने चोकलेट के साथ ने माल पुवे बोल सकती है आपको रबड़ी भी बोल सकती है रस्मलाई भी बोल सकती है कितना अच्छा ये रेड़ी हो गया देखते हैं अगर ही मेरे वीडियो आपको पसंद आया तो प्लेस लाइक सिस्क्राइब उनसे आपके चीड़